फ्रेंड्स, स्वागत है आपका पाई क्लासेस में। आज से हम ट्वेल्थ NCERT मैथ का सिलेबस स्टार्ट करने जा रहे हैं अपने यूट्यूब चैनल पर। आप इसके अलावा कोई भी अदर बुक भी पढ़ सकते हो हेल्पिंग में, जिससे आप प्रैक्टिस अच्छी कर सको। कोई भी R S Agarwal, R D Sharma, M L Agarwal, कोई भी जो आपका मन करे प्रैक्टिस करने के लिए। बाकी टॉपिक सब में सेम ही है, जो बेसिक्स फार्मूले हैं सब कुछ है, सब कुछ सेम, बस उसमें प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस हमें ज़्यादा मिल जाते हैं। उनका लेवल डिफरेंट काइंड का लेवल होता है, उनका हाई भी होता है, लो भी होता है। तो आप एक एक्स्ट्रा बुक ज़रूर करें साथ में इसके, ठीक है। तो आइए अब हम शुरू करते हैं। हम स्टार्ट करते हैं Chapter 3 से। थोड़ा सा इजी सिलेबस पहले कर लेते हैं, चैप्टर 1 और 2 इसके बाद कर लेंगे, 3 और 4 के। तो Chapter 3 है हमारा मैट्रिसेस। मैट्रिसेस क्या है? आपने सुना होगा मैट्रिसेस और word matrix. Matrix singular word है, मैट्रिक्स प्लूरल वर्ड है, ठीक है। तो इसमें कोई ज़्यादा कन्फ्यूज होने की आपको ज़रूरत नहीं है। देखो इसकी डेफिनेशन आती है, matrix is an ordered rectangular array of number और फंक्शन। ऑर्डर्ड रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगुलर अभी मीनिंग समझना, अरे अरे का मीनिंग अरेंजमेंट से है, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं तुम्हें बताऊं, मान लो कोई एक स्टूडेंट है ए, उसके बाद 2 पेन, 3 कॉपी और 4 इरेजर हैं। अगर मैं इसको इस टाइप से लिख दूं 2 3 4, इस तरह से मैं इसको लिख दूं इन ब्रेसेज में, ठीक है। तो then this is known as order rectangular array, और इसी को हम मैट्रिक्स बोलते हैं। अभी और हम इसको क्लियर करेंगे थोड़ा सा, ठीक है। तो हमने ये अलग अलग इस टाइप से लिखा हुआ था, इसको हमने इस टाइप से लिख दिया। ये हम ये वाले ब्रेसेस भी यूज़ कर सकते हैं और इस टाइप के भी। वैसे ऊपर वाला ब्रेसेस ज़्यादा आपको दिखाई देगा अलग अलग बुक्स में। ये तो हमारी सिंगल रो आई। अगर हमारे पास कोई बी स्टूडेंट भी है, तब हम दोनों स्टूडेंट का अगर दिखाना चाहें डाटा 2 3 4 5 2 3, तब हम इस टाइप से दिखा सकते हैं। ये भी हमारी मैट्रिक्स है। और अगर एक तीसरा भी आ जाए हमारे पास, और 1 4 5, this is also our matrix. यानी हम एक स्टूडेंट्स का डाटा भी इस टाइप से दिखा सकते हैं, दो का भी, तीन का भी, और भी इनके पास कुछ और चीज़ें हों तो और भी हम दिखा सकते हैं। तो इस डाटा को इन ब्रेसेस में रिप्रेजेंट करना, इस टाइप से रिप्रेजेंट करना, that is our known as matrix. Rectangular को देखो, रेक्टेंगल सी बन रही है, कहीं रेक्टेंगल, कहीं स्क्वायर, कहीं कुछ। Array, array means arrangement, in numbers का अरेंजमेंट एक प्रॉपर वो है, जिस टाइप से यहाँ लिखा हुआ है हमने उसी टाइप से इसका अरेंजमेंट किया है। और ऑर्डर्ड, अभी आपको समझ में आएगा ऑर्डर्ड कैसे, आगे समझते हैं।
अगर हमारे पास ए के पास खाली हम ये लिखते हैं फाइव पेन्स हैं, इसको मैट्रिक्स में दिखाओ तो हम इसको भी दिखा सकते हैं अकेले को, ये भी मैट्रिक्स है, ठीक है। इसमें कितने भी नंबर हम किसी भी टाइप से हम अपने अनुसार लिख सकते हैं। अब ये जो मैट्रिक्स आई है देखो, इसमें ये जो हॉरिजॉन्टल लाइंस हैं ये, इनको हम बोलते हैं रोज। जो हॉरिजॉन्टल लाइंस हैं they are known as rows. For example ये हमारी first row, row one, row two, row three. ये सिर्फ समझाने के लिए, ऐसा नहीं है कि आपको मैट्रिक्स के साथ ये सब लिखना है। ये जो वर्टिकल लाइंस हैं ये these are columns, ठीक है। क्या है ये? कॉलम्स। जैसे ये column one, column two and column three. आगे समझ में, इसमें इसमें कितनी रो है हमारे पास? Row one and row two, इसमें C one, C two, C three, column तो तीन ही है। इसमें ओनली देखो एक ही रो है। अगर इसको मैं देखूं एक ही रो है और एक ही हमारा कॉलम है। तो अलग अलग टाइप से अलग अलग मैट्रिक्स होती हैं, किसी में रो ज़्यादा होती हैं, किसी में कॉलम ज़्यादा होते हैं, किसी में दोनों इक्वल होते हैं। अब इसी से हमारे पास एक टॉपिक निकल के आता है, order of a matrix. Matrix का ऑर्डर क्या होता है? जैसे हम पॉलिनोमियल पढ़ते थे ना, पॉलिनोमियल में क्या पूछते थे? डिग्री। डिग्री क्या होती है? डिग्री कैसे निकालते थे कि वेरिएबल की हाईएस्ट पावर जो होती है वो उसकी डिग्री होती है। इसी टाइप से इसका ऑर्डर होता है। ऑर्डर हमारा, ऑर्डर का फार्मूला है number of rows into number of columns. देखो पहली वाले के देखो, पहली वाली में रो कितनी है? वन। कॉलम कितने हैं? वन टू थ्री। तो पहली वाले का ऑर्डर क्या हो गया? One into three. दूसरी वाली मैट्रिक्स जो हमारी बन रही है उसका क्या, टू रोज हैं और थ्री कॉलम्स हैं। नेक्स्ट में थ्री रोज हैं और थ्री हमारे कॉलम्स। ये इसके ऑर्डर हो गए। ऑर्डर को नॉर्मली कहाँ लिखा जाता है? यहाँ पर one multiplied by three, two cross three, three cross three, ये इनके ऑर्डर होते हैं, ठीक है। तो order of the matrix number of rows into number of columns. अब देखो यहीं से हमारे पास आता है, क्या आता है यहाँ से हमारे पास? नंबर ऑफ एलिमेंट्स भी हम इसी की हेल्प से फाइंड आउट कर सकते हैं। देखो इस मैट्रिक्स में कितने, ये जो ऑर्डर है इसको आपस में मल्टीप्लाई कर लो, थ्री, तो थ्री एलिमेंट है। एलिमेंट का मतलब जो इसके अंदर हमने नंबर लिखे हुए हैं उनको हम एलिमेंट्स ऑफ मैट्रिक्स बोलते हैं। कहीं कहीं इनको एंट्रीज ऑफ मैट्रिक्स भी बोलते हैं, लेकिन एंट्रीज सब बहुत ही कम यूज होगा किसी किसी बुक में, और अदरवाइज इनको एलिमेंट्स ऑफ मैट्रिक्स बोलते हैं, जैसे सेट में बोलते थे हम, ठीक है। और अगर इनको मल्टीप्लाई कर दें तो सिक्स आया, देखो काउंट कर लो, नंबर ऑफ एलिमेंट सिक्स ही है। ऑर्डर को, यानी ऑर्डर को अगर हम आपस में मल्टीप्लाई कर दें तो उससे नंबर ऑफ एलिमेंट्स हमारे फाइंड आउट हो जाते हैं।
अब आता है रिप्रेजेंटेशन ऑफ मैट्रिक्स। जैसे हम सेट्स को रिप्रेजेंट करते थे ए कैपिटल लेटर से, ऐसे ही हम इनको कर सकते हैं। इसको ए से, इसको बी से, इसको सी से, इस टाइप से हम इनको रिप्रेजेंट भी कर सकते हैं। Matrix A, matrix B, matrix C, order अलग अलग भी हो सकते हैं, ऑर्डर सेम भी हो सकते हैं। ऑर्डर को आपस में मल्टीप्लाई कर दो तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स हमारे निकल कर आ जाते हैं। अब हम सीखेंगे एड्रेस ऑफ एलिमेंट। क्या सीखेंगे? किसी एलिमेंट का एड्रेस या एक्चुअल पोजीशन उस एलिमेंट की क्या है। मान लो कोई भी हमारे पास मैट्रिक्स लिखी हुई है टू फोर फाइव, आगे भी नंबर हो सकता है थ्री सिक्स, ये मैंने मैट्रिक्स लिख ली। रो कितनी है? दो, कॉलम कितने हैं? तीन। R one R two column one. ये हमें लिखने नहीं है, समझाने के लिए बता रहा हूँ। कहीं भी मैट्रिक्स लिखोगे तो सिंपल ब्रेसिस में यही लिखोगे, इसके आगे हमें कुछ नहीं लिखना है, ठीक है। तो अब एड्रेस ऑफ एलिमेंट क्या होता है, यानी कि ये जो एलिमेंट है टू, इसकी पोजीशन क्या है। देखो ध्यान से, हम जो एलिमेंट्स होते हैं, जैसे सेट्स में हम एलिमेंट्स को स्मॉल लेटर से शो करते थे, यहाँ भी स्मॉल लेटर से ही शो करेंगे। फॉर एग्जांपल हम इसको ए से करेंगे, लेकिन ये ए क्या है, पोजीशन क्या है, first row first column, first row first column. पहले रो लिखोगे बाद में कॉलम। तो फोर की पोजीशन क्या है, A one two, first row second column. A one three, first row third column. अब ये पहले रो लिखनी है, बाद में कॉलम लिखना है। ए टू वन, ठीक है, second row first column, second row second column, तो सेकंड रो थर्ड कॉलम। अगर मैं तुमसे पूछूं ए टू थ्री की वैल्यू बताओ, डायरेक्ट यहां बता सकते हो सेवन, ठीक है। तो ये हमारे एड्रेस आ जाते हैं, किसके, एलिमेंट्स के एड्रेस हम इस टाइप से फाइंड आउट कर सकते हैं। तो एड्रेस हमने सीख लिया, हमने रिप्रेजेंट करना सीख लिया। अब हम सीखेंगे जनरल रिप्रेजेंटेशन ऑफ मैट्रिक्स कैसे होता है। अच्छा, उससे पहले मैं एक चीज़ और बताना चाहता हूँ। हमारी मैट्रिक्स की डेफिनेशन क्या थी? An ordered rectangular array of numbers और फंक्शन। तो नंबर का तो हमने सीख लिया, अब फंक्शन की मैट्रिक्स कैसे होगी? कोई भी फंक्शन रख सकते हैं। मान लो यहाँ कोस थीटा लगा दिया, यहाँ थीटा लगा दिया, यहाँ मॉडुलस ऑफ एक्स लगा दिया, साइन थीटा लगा दिया, साइन इनवर्स थीटा लगा दिया। तो ये हमारे फंक्शन होते हैं। इसको भी हम मैट्रिक्स यानी एलिमेंट्स के रूप में हम फंक्शंस को भी यूज कर सकते हैं और नंबर्स को भी यूज कर सकते हैं। नंबर कैसे? रियल नंबर भी हो सकते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर भी हो सकते हैं। तो इस चीज़ का तुम ध्यान रखना।
अब देखो general representation of matrix, general representation हमारा कैसे आता है। मान लो कोई भी मैट्रिक्स है हमारी, एम क्रॉस एन उसका ऑर्डर है, एम और एन की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, तो मैं एम और एन लेके चलता हूँ। देखो अब कैसे बन सकते हैं। मान लो एक मैट्रिक्स है ए, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसके एलिमेंट्स मान लिए वही ए वन वन, ठीक है, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम। अब इसमें रो कितनी है एम और कॉलम कितने हैं एन, तो अगर इसको हम लिखते जाएंगे तो first row second column, first row third column, कहाँ तक लिखेंगे, नंबर ऑफ कॉलम जब तक एन ना आ जाए, तो फर्स्ट रो एन कॉलम, ठीक है। अब एन की वैल्यू टू है तो यहीं रुक जाएंगे, थ्री है तो यहीं रुक जाएंगे, फोर है तो एक, एक कॉलम और आ जाएगा, आगे हम चलते चले जाएंगे जब तक भी हमें उसकी ज़रूरत है। अब सेकंड रो लिखो भी, रो तो एम है, अब सेकंड रो पे आ जाओ, second row first column, second row second column, second row third column, कहाँ तक, ये भी एनथ कॉलम तक जाएगी। तो इसी टाइप से ये भी कहाँ तक जाएगी बताओ, एनथ कॉलम तक। अब इसको भी हम रो, हमें कितनी रो है एम, तो हमें एम रो तक लिखनी पड़ेगी, तो mth row first column M one, mth row second column, mth row third column और mth row nth column. इस टाइप से हम मैट्रिक्स को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये तो पूरी इसकी रिप्रेजेंटेशन इन डिटेल है। अब इसको देखो शॉर्ट फॉर्म में हम कैसे लिखेंगे। हम इसको इस टाइप से लिख सकते हैं कि इसमें एक मैट्रिक्स है ए, इसमें आई जे टाइप के एलिमेंट हैं, इसका ऑर्डर क्या है एम क्रॉस एन। अब आई और जे की वैल्यू देखो क्या है, आई क्या है आईथ यानी फर्स्ट रो, और रो की वैल्यू हमारी कहाँ से कहाँ तक जा रही है, वन टू एम, वन से लेकर एम। और जे क्या था हमारा, जे की वैल्यू क्या होती है, कॉलम को रिप्रेजेंट करती है, और इसकी वैल्यू कहाँ से कहाँ तक है, एन तक। तो इसको हम इस टाइप से शॉर्ट, इस पूरी जो हमने ये डिटेल करी है जिसकी पूरी व्याख्या भी लेक्चर दिया है इसका, इसको पूरे शॉर्ट फॉर्म में हम ऐसे लिख सकते हैं, A I J M cross N, order ये हो गया हमारे पास। इससे हम एक बना के दिखाते हैं आपको। मान लो ये लिखा हुआ है ए आई जे और टू क्रॉस टू की है, ठीक है। तो इसका मतलब इसमें दो रोज होंगी और दो कॉलम होंगे, तो क्या बनेगा, A one one, A one two, A two one, A two two बन गई है।
टू क्रॉस टू की। इस टाइप से हम इसके एलिमेंट्स ओपन कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पर आई की वैल्यू क्या है, वन से टू, जे की वैल्यू भी वन से टू। आई किसको रिप्रेजेंट करता है, रो को, ये किसको रिप्रेजेंट करता है, कॉलम को। ये जनरल रिप्रेजेंटेशन है हमारा किसी भी मैट्रिक्स का, इस टाइप से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब सीधे क्वेश्चंस करते हैं। एग्जाम्पल वन करते हैं। देखो एग्जाम्पल वन की स्टेटमेंट आप बुक से देख लेना, मैं डायरेक्ट लिख दिया है। उसमें इस टाइप का कुछ दे रखा है कि फैक्ट्री वन में मैन इतने, वुमेन इतने, फैक्ट्री टू में मैन इतने, वुमेन इतने, फैक्ट्री थ्री में मैन इतने और वुमेन इतने। कहता है इसको मैट्रिक्स के रूप में अरेंज करो। तो बड़ी सिंपल सा है। तो भाई thirty, twenty five, twenty five, thirty one और ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सिक्स बन गई मैट्रिक्स हमारी, सिंपल। अब इसमें एक क्वेश्चन और पूछ लिया है कि सेकंड कॉलम का थर्ड रो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। सेकंड कॉलम कौन सा है, ये, थर्ड रो कौन सी, ये। तो ये आ गया हमारे पास एलिमेंट, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। देखो ये क्या था क्वेश्चन में, ये नंबर ऑफ वुमेन है, किसमें, फैक्ट्री थर्ड में। तो फैक्ट्री थर्ड में नंबर ऑफ वुमेन कितनी है वो ये हमारा रिप्रेजेंट कर रहा है। ओके, सिंपल, बहुत ही सिंपल सा था। नाउ एग्जाम्पल टू कहता है एक हमारी मैट्रिक्स है जिसमें एलिमेंट्स कितने हैं, एट। तो पॉसिबल ऑर्डर बताओ क्या क्या हो सकते हैं इसके। नंबर ऑफ एलिमेंट कैसे निकलते थे, ऑर्डर को आपस में मल्टीप्लाई करके। तो एट हैं, अब एट को हम कैसे कैसे ला सकते हैं मल्टीप्लाई करके, वन इंटू एट तब भी एट आ जाएगा, नंबर ऑफ एलिमेंट निकल, यानी अगर उसका वन वन रो हो और एट कॉलम हो तब भी एक मैट्रिक्स बन जाएगी। इसका रिवर्स भी तुरंत लिख लिया करो, एट क्रॉस वन, ठीक है। अब और एट कैसे आ सकता है, टू क्रॉस फोर या फोर क्रॉस टू। तो ये हमारे पॉसिबल इसके ऑर्डर बन गए, यानी अगर एट एलिमेंट वाली मैट्रिक्स है तो उनका ऑर्डर ये होगा। फॉर एग्जांपल एट की जगह वो कहता भाई एट नहीं है हमारे पास, हमारे पास सिक्स एलिमेंट हैं या ट्वेल्व एलिमेंट है। चलो थोड़ा सा ये ले लेते हैं कि ट्वेल्व एलिमेंट है। अब ट्वेल्व एलिमेंट वाली बताओ, तो देखो one into twelve, twelve into one, ये तो बनेगी ही बनेगी सबसे पहले। फिर टू से देखो टू इंटू सिक्स और सिक्स इंटू टू, ये भी बनेगी। अब थ्री से बनाते हैं, थ्री इंटू फोर और फोर इंटू थ्री, और भी बनेगा भाई। पहले वन से बना लिया, उसका रिवर्स तो है ही, फिर टू से बना लिया, फिर थ्री से बना लिया, फोर से बनाएंगे तो फिर से वही आ जाएगी, ठीक है। तो ये हमारे पॉसिबल ऑर्डर हो जाते हैं कौन सी मैट्रिक्स के, जिसमें ट्वेल्व एलिमेंट हैं या जिसमें एट एलिमेंट हैं। इस टाइप से पॉसिबल नंबर ऑफ ऑर्डर्स हम फाइंड आउट कर सकते हैं अगर हमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स पता हो। और अगर हमें ऑर्डर पता है तो नंबर ऑफ एलिमेंट निकाल लेंगे। मान लो हम तुम्हें कह दिया एक मैट्रिक्स है जिसका ऑर्डर सिक्स क्रॉस टू है, find the number of element, कैसे, सिक्स इंटू टू को मल्टीप्लाई कर लो, ट्वेल्व, ठीक है। नाउ अब इस टाइप का क्वेश्चन भी आ जाता है कि एक हमें थ्री एक मैट्रिक्स कंस्ट्रक्ट करनी है, कैसी, ऑर्डर क्या है उसका, थ्री क्रॉस टू। ये मैं अपने <clears throat> मैंने अभी वो एग्जाम्पल पढ़ा नहीं है तो मैं अपनी तरफ से इसमें ले रहा हूँ क्या है। लेट ए जनरल रिप्रेजेंटेशन लिखेंगे, कैसी है, थ्री क्रॉस टू की मैट्रिक्स है, ठीक है। तो इसमें क्या क्या आएगा भाई बताना जरा। A one one, A one two, आगे जाएंगे नहीं क्योंकि कॉलम तो दो ही हैं। A two one, A two two, A three one और ए थ्री टू। तो जो भी ऑर्डर हमारा गिवन होगा हम उस टाइप से इसको बना लेंगे। अब ये मैट्रिक्स कहाँ बनी, अब एक कंडीशन दे रखी है कि ये जो ए आई जे है ना उसमें रिलेशन ये है भाई कि A I J one by two I minus three J का मॉडुलस। मॉडुलस का मतलब अंदर जो भी वैल्यू आएगी बाहर को पॉजिटिव निकल कर ही आनी है। तो अब मैं एलिमेंट फाइंड आउट करना दिखा देता हूँ तुम्हें। मान लो ए वन वन निकालना है तो जहाँ पर आई की वैल्यू वन रखनी है और जे की वैल्यू भी वन रखनी है। रखो वन माइनस थ्री की जे से मल्टीप्लाई होगी थ्री, वन माइनस थ्री क्या हो गया माइनस टू, लेकिन मॉडुलस लगा हुआ तो बाहर निकल के क्या आएगा टू अपॉन टू यानी वन। तो ए वन वन की वैल्यू क्या आ गई वन। ऐसे ही ए वन टू की निकालते हैं, वन, आई की वैल्यू वन और थ्री की और जे की वैल्यू टू, तो जे की वैल्यू टू इससे मल्टीप्लाई हो जाएगी सिक्स आ गया, तो माइनस फाइव हुआ, माइनस फाइव बाहर आके क्या आएगा प्लस के फाइव, तो इसकी वैल्यू क्या आ गई फाइव बाई टू, यानी ये आ गया वन, ये आ गया फाइव बाई टू। ये सारे निकाल के दिखाने हैं, फिर उसके बाद लिखनी है हमें इसी टाइप से जो ये दोनों आ जाएंगे यहाँ पर लिख देंगे और दैट इज योर आंसर, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल पर, एग्जाम्पल नंबर फोर पर, लेकिन उससे पहले हमें कुछ और समझना है। अब आता है टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स। देखो टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स कितने टाइप की होती हैं। सबसे पहले कॉलम, ऐसी मैट्रिक्स जिसमें सिर्फ वन कॉलम होता है, नंबर ऑफ रोज चाहे कितनी भी हो, that is known as column matrix. For example three minus two four five, this is your column matrix. Okay, one column है और रो कितनी है वन टू थ्री फोर।
तो इस टाइप की जो मैट्रिक्स होगी वो कॉलम मैट्रिक्स होगी। दूसरी आती है हमारी रो मैट्रिक्स, समझ गए होंगे इससे ही, जिसमें सिर्फ वन रो हो और कॉलम चाहे कितनी भी हो। इसको मैं अगर ऐसे लिख लूँ three minus two four five, अब ये बन गई रो मैट्रिक्स, क्योंकि सिंगल रो है, कॉलम इसमें कितने भी हो हमें कॉलम से, यानी कॉलम मैट्रिक्स है तो उसमें रो कितनी भी हमें कोई मतलब नहीं, कॉलम वन होना चाहिए। रो मैट्रिक्स है तो कॉलम कितने भी हो रो वन होनी चाहिए। स्क्वायर मैट्रिक्स, स्क्वायर मैट्रिक्स जिसमें number of rows and number of column equal हो, कैसी होगी वो, उसका ऑर्डर कैसा होगा, one cross one, two cross two, three cross three, इस टाइप की जो भी मैट्रिक्स बनेंगी हमारी, इस ऑर्डर की जो भी मैट्रिक्स बनेंगी वो हमारी स्क्वायर मैट्रिक्स होंगी। एक एग्जांपल लेते हैं, टू माइनस थ्री फोर वन, क्या ऑर्डर है, टू क्रॉस टू। इसी टाइप से अगर खाली फाइव लिख दिया मैंने तो ये वन क्रॉस वन की हो गई, वन ही रो वन कॉलम, तो ये भी स्क्वायर मैट्रिक्स है। और थ्री क्रॉस थ्री का ले लें, वो भी हमारा स्क्वायर मैट्रिक्स होगा। अब नेक्स्ट है हमारी डायगोनल मैट्रिक्स। डायगोनल मैट्रिक्स कौन सी होती है? ये स्क्वायर मैट्रिक्स होती है। सबसे पहली बात तो diagonal matrix is always a square matrix. मान लो थ्री क्रॉस थ्री वाला हमने ले लिया तो वन फाइव, यानी जो डायगोनल है उन एलिमेंट को छोड़कर, डायगोनल के एलिमेंट को छोड़कर बाकी सारे एलिमेंट इसमें जीरो होंगे। और ये this is always a square matrix. क्या है, थ्री या तो थ्री क्रॉस थ्री होगा या टू क्रॉस टू होगा या फोर क्रॉस फोर होगा। वन क्रॉस वन होगा तो उसमें डायगोनल निकलता ही नहीं है क्योंकि एक ही एलिमेंट है, बाकी एलिमेंट उसमें पता ही नहीं होते। ये हो गया डायगोनल एलिमेंट और डायगोनल मैट्रिक्स। डायगोनल के बाद आती है हमारी स्केलर। स्केलर मैट्रिक्स ये भी डायगोनल मैट्रिक्स का ही पार्ट है। अगर मैं ये सारे एलिमेंट सेम कर दूं then it is scalar matrix. तो डायगोनल ये देखो, लेकिन अगर डायगोनल के सारे एलिमेंट सेम हो जाएं तो this is known as scalar matrix. इसी आती है हमारी आइडेंटिटी मैट्रिक्स, ठीक है, ये भी स्केलर मैट्रिक्स का ही एक अलग रूप है। अगर हमारे सारे एलिमेंट डायगोनल वाले वन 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 इस टाइप से हो जाएं then it is identity matrix, ठीक है। एक होती है हमारे पास जीरो मैट्रिक्स, नाम से पता चल रहा है, इसका ऑर्डर चाहे कुछ भी हो, इसके सारे एलिमेंट क्या होने चाहिए, जीरो। चाहे ऑर्डर वन क्रॉस वन हो तब भी जीरो, वो जीरो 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 इस टाइप से जीरो जीरो जीरो, सारे एलिमेंट किसी भी ऑर्डर में हो तो हमारे क्या होंगे, जीरो। तो इसको हम बोलेंगे जीरो मैट्रिक्स। ओके, अब इसके बाद आता है इक्वलिटी ऑफ मैट्रिक्स।
ऑफ मैट्रिक्स। देखो ये अच्छा टॉपिक है। मान लो एक मैट्रिक्स है ए और एक है बी। सबसे पहले तो इनका ऑर्डर सेम होना चाहिए, तभी हम इनको इक्वल बोलेंगे। दो कंडीशन होती हैं, एक तो ऑर्डर सेम होना चाहिए, यानी अगर ये टू क्रॉस थ्री की है तो ये भी टू क्रॉस थ्री की होनी चाहिए, ये थ्री क्रॉस थ्री की है तो ये भी थ्री क्रॉस थ्री की होनी चाहिए। सबसे पहले तो हम ऑर्डर चेक करेंगे, क्या इनका ऑर्डर सेम है, तभी आगे बढ़ेंगे। अगर ऑर्डर सेम है फिर हम ये देखेंगे क्या इनके सारे एलिमेंट भी सेम है। अगर यहाँ फाइव है तो यहाँ भी फाइव, यहाँ जीरो है तो यहाँ भी जीरो, वन है तो वन, टू है तो टू, यानी कोरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट भी बिल्कुल सेम होने चाहिए, तभी हम बोलेंगे matrix A is equal to matrix B, otherwise हम इसको इक्वल मैट्रिक्स नहीं बोलेंगे। एक्स आ जाए फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पर क्या आ जाए एक्स, ठीक है, तो और मैट्रिक्स इक्वल है तो अब एक्स की वैल्यू क्या बन गई फाइव, तो अब इस टाइप से हम एक्स की वैल्यू भी निकाल सकते हैं। आओ इसके बाद हम करते हैं एग्जाम्पल फाइव, फोर अपने आप कर लेना, फोर ज़्यादा ईजी है। तो एग्जाम्पल फाइव देखो, दो मैट्रिक्स हैं, दोनों इक्वल दे रखी हैं, इसका मतलब कोरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट भी इक्वल होंगे। अगर इक्वल दे रखे हैं, देखो टू क्रॉस टू की है, ये भी टू क्रॉस टू की है, तो इक्वल तो है, चलो सही है। तो अब हमें इसमें करना क्या है, तो यहाँ से देखो ये वाला एलिमेंट इसके equal two A plus B is equal to four और ए माइनस टू बी किसके इक्वल माइनस थ्री के, फाइव सी माइनस डी किसके इक्वल इलेवन के, और फोर सी प्लस के थ्री डी किसके इक्वल ट्वेंटी फोर के। तो देखो दो लीनियर इक्वेशन ये आ गई, दो ये आ गई, सेम वेरिएबल्स में, ये ए और बी में है, ये सी और डी में है। अब लीनियर इक्वेशन सोल्व करना तुम्हें आता है, चाहे तो सब्सटीट्यूशन मेथड से करो, चाहे एलिमिनेशन मेथड से करो, या क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से तुम इसे करो। करोगे सोल्व अपने आप, मैं नहीं बताऊंगा करना। जब इसको सोल्व करोगे तो ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू टू आएगी, सी की वैल्यू थ्री और डी की वैल्यू फोर आएगी। तो ये तो हमारे एग्जाम्पल कंप्लीट होते हैं। एक्सरसाइज मैंने देख ली है, जैसे हैं हमारे एग्जाम्पल हैं उसी टाइप की हमारी सारी एक्सरसाइज है, ये आपको खुद ही करनी है। एक लास्ट क्वेश्चन उसमें दे रखा है, वो मैं आपको बता देता हूँ कि एक थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स है और उसके एलिमेंट जीरो होने चाहिए या वन होने चाहिए, इसके अलावा कोई एलिमेंट नहीं होने चाहिए उसमें, ठीक है। तो ऐसी कितनी मैट्रिक्स पॉसिबल हैं जिनका ऑर्डर थ्री क्रॉस थ्री हो और उसमें एलिमेंट कैसे हो, या तो जीरो या टू। तो पहले देखो थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स में एलिमेंट कितने होंगे, नाइन, ठीक है, इसको हम मैथमेटिकल प्रिंसिपल से करेंगे। एलिमेंट कितने हैं? नाइन होंगे उसमें, ये तो पक्का पता है। और वो हो क्या क्या सकते हैं? सिर्फ इन दो में से ही हो सकते हैं। तो इसका दो एलिमेंट हो सकते हैं और टोटल होते हैं नाइन, तो टू की पावर नाइन, ये मैथमेटिकल प्रिंसिपल होता है फाइंड आउट करने का। तो टू की पावर नाइन जो भी हमारा आएगा answer, that is your answer. अगर इसमें तीसरा भी दे देते हैं तो थ्री की पावर नाइन कर देते, फोर दे देते तो फोर की पावर नाइन कर देते। तो इस टाइप से हम इसको फाइंड आउट करते हैं। मान लो अगर कोई और ऑर्डर की है, मान लो ये है टू क्रॉस थ्री ऑर्डर की है, तो कितने होने चाहिए? सिक्स। अब जीरो और वन आने चाहिए, तो कितनी मैट्रिक्स पॉसिबल है? टू की पावर सिक्स। तो इस वाले क्वेश्चन को हम इस टाइप से कर सकते हैं। बाकी जो क्वेश्चन दे रखे हैं वो सारे एग्जाम्पल के जैसे ही हैं, उनको तुम अपने आप करना। उम्मीद करता हूँ 3.1 तुम्हें बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर समझ में आ गई है तो हमारे वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, अपने सगे संबंधियों को चैनल के बारे में बताओ ताकि वे भी इसका बेनिफिट ले सकें। धन्यवाद।